हेलो स्टूडेंट्स, सॉल्ट्स को कंटिन्यू करते हैं। Next classification on the basis of pH और नेचर ऑफ सॉल्यूशन। तो यहाँ पर आप हेडिंग डाल लीजिए, classification of salts on the basis of pH of solution और we can say nature of solution. Last video में बच्चों हमने क्लासीफाई किया था acidic salt, basic salt and normal salt. जो वाटर में डिसोल्व होने पर नॉर्मल सॉल्ट ना तो H plus देते हैं ना OH ion. Acidic salt H plus ion release करते हैं and basic salts OH ion release करते हैं। अब यहाँ पर सॉल्ट्स के अंदर यानी जो उसकी कंपाउंड का फॉर्मूला है उसके अंदर H plus ion या OH ion नहीं होते हैं, बट यहाँ पर जब हम सॉल्ट को वाटर में डिसोल्व करते हैं तो उस सॉल्यूशन की पीएच क्या होती है उसके बेसिस पे हम क्लासीफाई करते हैं इसको। तो यहाँ पर फर्स्ट हम डालते हैं acidic solution, acidic solution salts, bracket में आप नोट कर सकते हैं पीएच लेस देन 7, पीएच को भी हम स्टडी करेंगे। Then second is basic solution या सॉल्ट सॉल्यूशन भी बोल सकते हैं, सॉल्ट्स, इसमें होती है pH more than 7। And third is neutral solution salts, यहाँ पर जो पीएच होगी बच्चों that is will, will be equal to 7। Clear? अब इन्हीं थ्री टाइप्स को हम डिटेल में स्टडी करेंगे। तो first we are going to take acidic एसिडिक सॉल्यूशन बनाने वाले सॉल्ट्स, यानी एसिडिक सॉल्यूशन सॉल्ट्स। बच्चों इसमें होने क्या वाला है, यहाँ पर जो भी सॉल्ट्स हैं इनको जब हम वाटर में डिसॉल्व करते हैं, on dissolving in water the solutions या दी सॉल्ट्स सॉल्यूशंस या the salts produce a solution which has pH less than 7। बच्चों पीएच स्केल के अंदर 1 टू 14 जो है, यहाँ पर एक बार मैं बता देती हूँ, ये लाइन होती है, पीएच स्केल होता है, पीएच स्केल ये जो 7 पॉइंट होता है ये न्यूट्रल होता है, और यहाँ पर 1 और यहाँ पर लास्ट में 14, ये नंबरिंग है। तो 1 टू 7 ये वाली जो रेंज होती है ये होती है एसिडिक, ये वाली जो रेंज है ये होती है बेसिक, और यहाँ पर ये जो पॉइंट है दैट इज न्यूट्रल। तो यहाँ पर हमने जो सॉल्ट्स लिए हैं उनको जब हम वाटर में डिसोल्व करते हैं तो वाटर में डिसोल्व करने पर जो सॉल्यूशन होता है उसका नेचर होता है एसिडिक, यानी सॉल्यूशन की पीएच आप मेजर करेंगे वो आएगी 1 टू 7 के बीच में। तो इस तरह के जो सॉल्ट्स हैं उनको एसिडिक सॉल्यूशन सॉल्ट्स बोला जाता है या एसिडिक सॉल्ट सॉल्यूशंस बोला जाता है, यानी इनका नेचर है वो एसिडिक होता है। अब बच्चों इनके एग्जाम्पल हम देखते हैं। इसके अंदर जो एग्जाम्पल्स हैं वो आपको इस तरह से लेने हैं, क्योंकि सॉल्यूशन हमारा क्या है, एसिडिक है, पीएच उसकी 7 से नीचे आने वाली है, और सॉल्ट्स आपको पता है एसिड और बेस के न्यूट्रलाइजेशन से बनता है। दैट मीन्स आपके सॉल्ट के अंदर एसिड भी है और बेस भी है, बस जब वाटर में डिसोल्व करते हैं तो वो एच, ओ एच आयन भी कहीं ना कहीं बना लेते हैं और एच प्लस आयन भी बनाते हैं। तो यहाँ सॉल्यूशन क्योंकि एसिडिक होने वाला है, इसका मीनिंग है कि हमारे सॉल्यूशन के अंदर हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन मोर है, that's why that is acidic in nature. तो यहाँ पर जो सॉल्ट होगा वो बनने वाला होगा strong base. Salt is formed, salt is formed by Strong acid plus weak base. आपको स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस के एग्जांपल्स पता है तो आप डेफिनेटली ऐसे सॉल्ट्स को क्लासिफाई कर पाएंगे। तो स्ट्रॉन्ग एसिड के अंदर कौन से हैं? H two S O four, S C L, H N O three. Clear? तो ये हो गए strong acid plus weak base के अंदर आप लेंगे यहां पर ammonium hydroxide, N H four O H, aluminium hydroxide, या फिर आप ले सकते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो इस तरह के जो बेस होंगे ये दोनों मिलकर यहाँ जो सॉल्ट्स बनाएंगे वो होंगे हमारे एसिडिक सॉल्ट सॉल्यूशन के अंदर। तो आप इनके कॉम्बिनेशन से बनने वाले जो भी सॉल्ट्स हैं उनको नोट कर लीजिए। हम बना सकते हैं यहाँ पे ammonium chloride N H four C L, N H four के whole twice S O four, N H four N O three. तो मोस्टली आप इनको तो ध्यान रखिए। Then C A S O four, C A C L two, ये भी आप बना सकते हैं। तो आप यहाँ ध्यान रखिए N H four N O three, N H four की whole twice S O four, N H four C L. ये वाले जो सोल्ट्स हैं जब इनको हम वाटर में डिजोल्व करेंगे तो जो हमारा अमोनियम पार्ट है वो तो हाइड्रोक्साइड बनाएगा और जो ये वाला क्लोराइड, सल्फेट, नाइट्रेट वाला पोर्शन है ये एसिड फॉर्मेशन करेगा। एसिड कौन सा होगा? स्ट्रॉन्ग। तो यहाँ पर सॉल्यूशन का नेचर वही डिसाइड करता है जो स्ट्रॉन्ग होता है। तो नेचर ऑफ सॉल्यूशन पीएच और nature of solution is controlled by strong part of sorry salt, strong part of salt. तो यहाँ स्ट्रॉन्ग कौन सा है? एसिड स्ट्रॉन्ग है, तो यहाँ पर सॉल्यूशन का नेचर क्या होगा? Acidic. Now next is basic.
Second is basic solution salts. इनके स्ट्रक्चर के अंदर कहीं भी OH आयन नहीं होता है, बट जब इनका सॉल्यूशन बनता है तो उसकी पीएच मोर देन 7 होगी। pH of these salt solutions is more than 7। Clear? अब यहाँ पर एग्जाम्पल्स क्या लें हम अगेन, क्योंकि बेसिक सॉल्यूशन बनने वाला है तो strong base plus weak acid. आप इतना सा कॉन्सेप्ट ध्यान रखिए कि जो स्ट्रॉन्गर पार्ट है वही सॉल्यूशन का नेचर डिसाइड करेगा, तो इजीली आप एग्जाम्पल्स को कर पाएंगे। ना स्ट्रॉन्ग बेस के अंदर सिंपल सा आपको लेना है K O H, N A O H, barium hydroxide, ये भी आप ले सकते हैं, प्लस वीक एसिड में आप ले सकते हैं S two C O three, carbonic acid ले लिया, S three P O four phosphoric acid ले लिया, क्लियर। या फिर आपने ले लिया एसिटिक एसिड और organic acids, organic acids like C S three C O H, ये कौन सा acetic acid, H C O H, ये फॉर्मिक एसिड। तो इस तरह की वीक एसिड्स लेकर भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा वीक एसिड्स के अंदर सल्फ्यूरस एसिड भी होता है, S two S O three, not S two S O four, S two S O three ये सल्फ्यूरस एसिड, ये वीक एसिड है। Carbonic acid, phosphoric acid, sulphurous acid, ये वीक एसिड्स हैं। यहाँ पर जो बेस है वो स्ट्रॉन्ग है, तो पीएच जो डिसाइड होगा सॉल्यूशन का वो स्ट्रॉन्ग बेस के बेसिस पे होगा। तो जब भी आप सॉल्यूशन बनाएंगे 7 से ऊपर होगा। नाउ यहाँ पर जो सोल्ट्स के एग्जाम्पल हैं, एग्जाम्पल एसिड बेस के एग्जाम्पल मत डाल दीजिएगा, ये सोल्ट्स मैंने बनाए हैं किसके कॉम्बिनेशन से बनने वाले हैं। अब किसके कॉम्बिनेशन से बने हैं इस पे चलते हैं। यहाँ पर के एन ए या बेरियम ले सकते हो, इनमें से कोई भी रैंडमली एसिड आप पिक कर सकते हैं। तो हम कार्बोनिक और फॉस्फोरिक एसिड उठाते हैं। कार्बोनिक एसिड से बनने वाला होगा N A two C O three, K two C O three, Na3PO4, K3PO4, या हो सकता है ये है सोडियम कार्बोनेट, इसको हम डिटेल में भी स्टडी करेंगे, method of preparation properties, that is potassium carbonate, potassium carbonate, ये sodium phosphate, sodium phosphate, this is potassium phosphate, potassium phosphate. Clear? तो ये अब सिंपल सा आपके सामने कोई एग्जांपल है, classify, classify on the basis of pH solution. तो आप सॉल्यूशन के पार्ट को देखिए, अगर आप स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस या वीक एसिड वीक बेस के एग्जांपल्स आपको अच्छे से पता है तो इसके टू पार्ट्स कीजिए। सोडियम Na कहाँ से आएगा, NaOH से, और CO3 कहाँ से आएगा, कार्बोनिक एसिड से। कार्बोनिक एसिड वीक है, NaOH स्ट्रॉन्ग बेस है, यानी सॉल्यूशन क्या होगा, स्ट्रॉन्ग बेसिस के बेसिस पे बेसिक होगा। सिमिलरली ये KOH है, ये कार्बोनिक एसिड है, ये अगेन Na है तो NaOH से आया है, PO4 है तो H3PO4 phosphoric acid से आया है, ये भी फॉस्फोरिक एसिड से, ये K3 KOH से। तो ये आपने पोर्शन जो है अपने वो ध्यान रखिए कहाँ से कौन सा आया है, और आपको अगर स्प्लिट करवाता है कि इसमें से कौन सा एसिड और कौन सा बेस है, किसके कॉम्बिनेशन से बना है, तो आप सिंपल सा है इसको लेकर स्प्लिट कर दीजिए और आप ये सिंबल देखिए और इसी का बेस बना दीजिए। या पीछे वाला सिंबल देखिए कि कौन सा एसिड का ये पार्ट है और वही एसिड, उसी एसिड का फॉर्मेशन आप कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब हमारे पास है न्यूट्रल सॉल्यूशन सॉल्ट्स। नेक्स्ट है थर्ड न्यूट्रल सॉल्यूशन सॉल्ट्स। बच्चों हमने सॉल्ट्स पढ़ा है कि salts which are formed by the neutralisation reaction of acid and base, दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करते हैं। बट यहाँ पर ये जो एग्जाम्पल्स हमने पढ़े हैं दोनों टाइप में, ये एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करके सोल्ट्स फॉर्मेशन तो कर रहे हैं, बट सॉल्यूशन जब बनता है वो एग्जैक्टली न्यूट्रल नहीं होता है इस केसेस में। तो यहाँ पर जो हमारे पास ये वाला है थर्ड पार्ट, एसिड और बेस एक्चुअली यहाँ पर एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करते हैं, कंप्लीट न्यूट्रलाइज करते हैं। जब हम सॉल्यूशन में डालेंगे तो वहाँ पर कोई एसिडिक या बेसिक सॉल्यूशन नहीं बनता। दैट मीन्स हमने जो एसिड और बेस लिए हैं वो इक्विवेलेंट या इक्वल स्ट्रेंथ के हैं, दोनों की जो स्ट्रॉन्ग या वीक कुछ भी है वो, तो वो इक्वल स्ट्रेंथ के हैं, तो दो, दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से न्यूट्रलाइज करते हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे जो कॉम्बिनेशन बनने वाला है that is with Strong acid plus strong base. Clear? अब यहाँ पर pH of these salt solutions, these salt solutions is 7 और न्यूट्रल। तो यहाँ टक्कर बराबर की है दोनों की, तो यहाँ पर जो बनेंगे combination HCl, H2SO4, HNO3 plus KOH और NaOH। बेरियम हाइड्रोक्साइड भी हो सकता है, तो अभी फ़िलहाल आप ये दोनों डाल लीजिए। तो इनके कॉम्बिनेशन से जो भी सॉल्ट्स बनेंगे वो आपके स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के कॉम्बिनेशन से वो बिल्कुल न्यूट्रल होंगे। वहाँ के सॉल्यूशन की पीएच क्या होगी, 7 होगी। तो यहाँ से बनने वाले सॉल्ट्स बच्चों इजीली आप फॉर्मेशन कर सकते हैं। 3 मैंने लिए हैं, तो यहाँ पर एग्जाम्पल सब आप डालिए, NaCl, KCl, Na2SO4, K2SO4, नाइट्रेट बचा है, NaNO3, KNO3। क्लियर? तो तीनों एसिड्स और टू बेस के कॉम्बिनेशन से बनने वाले सारे सोल्ट्स मैंने डाल दिए। बच्चों आपको नाम भी एक बार, नाम सिंपल है इनका, इधर सोडियम है, ये chloride, sodium chloride, potassium chloride, sodium sulphate, potassium sulphate, sodium nitrate, potassium nitrate. नाम एक बार याद नहीं भी होता है तो आपके सामने जो क्वेश्चन होगा वो नेमिंग नहीं पूछी जाएगी ऐसे क्वेश्चंस में। हालांकि कहीं ना कहीं से ऐसे क्वेश्चंस भी आ ही जाते हैं जिसमें आपको write the balance equation, write the name of the product, इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं। तो नेम तो डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए। फिर भी आपको ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, write the compounds of the category neutral salts या acidic solution salts, basic solution salts, तो आप इस तरह से जो एसिड बेस का कॉम्बिनेशन है वो पिक करके यहाँ पर फॉर्मूला राइट कर सकते हैं। क्लियर?